हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर सुनीता मीणा, राजकीय कला महाविद्यालय अलवर से। हम बीए पार्ट द्वितीय का भारतीय राज्य व्यवस्था वाला पेपर पढ़ रहे थे, जिसमें हमारा टॉपिक चल रहा था असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन के कारणों पर हम डिस्कस कर चुके थे, जिसमें चाहे वो प्रथम विश्व युद्ध के बाद का घटनाक्रम है, भारतीयों का असंतोष, उसको हमने देखा था, भारतीय राष्ट्रीयता का विकास, देश की, देश में आर्थिक संकट और प्राकृतिक आपदाएँ, इन्हीं के साथ सरकार की दमनकारी नीति, रॉलेट एक्ट है ना, और जलियांवाला हत्याकांड, खिलाफत आंदोलन, तो बहुत सारे ऐसे कारणों को हमने पढ़ा जो असहयोग आंदोलन के पीछे थे या असहयोग आंदोलन की पृष्ठभूमि जिन्होंने तैयार कर दी थी। इन कारणों के पश्चात अब ये है कि असहयोग आंदोलन की कैसे, किस प्रकार से शुरू हुआ था या उसके कार्यक्रम क्या थे। आज के इस वीडियो में हम असहयोग आंदोलन के कार्यक्रमों को, उसकी विशेषताओं को, उसकी नीतियों को डिस्कस करते हैं। देखिए, खिलाफत आंदोलन तक हमने आ, मतलब कारणों में खिलाफत आंदोलन और उसके उद्देश्य तक जलियांवाला बाग को हमने डिस्कस कर लिया था। तो इस तरह के ये इस तरह के घटनाक्रम थे जिससे कि देश में जो लोग जैसे कि महात्मा गांधी का भी हम इसमें उदाहरण ले सकते हैं, अंग्रेज़ों के सहयोगी थे, समर्थक थे, प्रथम विश्व विश्व युद्ध तक जिन्होंने अंग्रेज़ों का साथ दिया था, वही लोग भारत के अंग्रेज़ों के खिलाफ हो जाते हैं और अंग्रेज़ों के असहयोगी हो जाते हैं। इसी संदर्भ में अंग्रेज़ों के जो दमनकारी एक्ट बने थे या जो दमनकारी नीतियाँ थी या जलियांवाला बाग जैसा घटनाक्रम था, उसमें न केवल महात्मा गांधी ने बल्कि रविंद्रनाथ टैगोर ने भी जो बर्बर और नशंस नशंस आलोचना हुई थी, एक तरह से समाचार पत्रों पर कठोर नियंत्रण लगा था, इस प्रकार की सरकारी नीतियों के परिणाम स्वरूप उन्होंने अपने सर की उपाधि का भी परित्याग कर दिया था। तो हंटर कमेटी और उसकी जो रिपोर्ट आती है, उस, उसके बाद कांग्रेस आगे खिलाफत आंदोलन होता है और कांग्रेस जो है अब एक तरह से जो अब तक वैधानिक साधनों में विश्वास करती थी, उसका व्यवहार में या उसके सिद्धांतों में भी परिवर्तन होना लाजमी हो जाता है।
देखिए, इन कारणों के पश्चात 1920 में, सितंबर 20 में कलकत्ता में कांग्रेस का फिर अधिवेशन होता है, जिसमें असहयोग आंदोलन चलाने का प्रस्ताव स्वीकृत हो जाता है। कांग्रेस द्वारा इस प्रस्ताव की स्वीकृति हम ये कह सकते हैं कि एक युगांतकारी घटना थी, क्योंकि पिछले चौंतीस पैंतीस वर्षों से सरकार के साथ कांग्रेस एक तरह से जो वैधानिक साधनों का प्रयोग कर रही थी, जिसको कि राजनीतिक भिक्षा की नीति भी कहा जा सकता है या कहा जाता है उग्रवादियों द्वारा, तो राजनीतिक भिक्षा की नीति का पालन करती आ रही थी। इस बार सर्वप्रथम कांग्रेस ने सरकार के साथ सीधी टक्कर की नीति अपनाई थी और अब कांग्रेस की नीति में परिवर्तन हुआ था। कांग्रेस ने स्वराज्य प्राप्त करने के साधन और उपाय में भी परिवर्तन कर लिया था। असहयोग आंदोलन के कारणों का विश्लेषण महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ बाईस में ब्रनफील्ड के न्यायालय में किया था। उन्होंने पहली बार इस चीज़ को महसूस किया और न्यायालय में उन्होंने इसको कहा कि मुझे सर्वप्रथम आघात रोलेट एक्ट से लगा, जिसका निर्माण जनता की स्वतंत्रता का हरण करने के लिए किया गया था। मुझे अपनी अंतरात्मा की ओर से प्रेरणा मिली कि इसके विरुद्ध तीव्र आंदोलन चलाना चाहिए। इसके उपरांत मेरे सामने पंजाब के अत्याचार आए, जो जलियांवाला बाग के कत्ले आम के साथ प्रारंभ हुए और पेट के बल चलने के आदेशों, खुलेआम कोड़े लगाए जाने तथा इसी प्रकार के अन्य अवर्णनीय अपमान और तिरस्कारों के साथ समाप्त हुए। ये शब्द हैं महात्मा गांधी के। आगे वो कहते हैं कि मैंने यह भी अनुभव किया कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री द्वारा तुर्की की स्वाधीनता और इस्लाम के धार्मिक संस्थानों की स्वतंत्रता के विषय में दिए गए आश्वासन कदाचित कभी भी पूर्ण नहीं होंगे। पर मित्र राष्ट्रों की भविष्यवाणी तथा डरावनी चेतावनी के होने पर भी 1919 ईस्वी 1919 की अमृतसर कांग्रेस में मैं सरकार के साथ सहयोग और मांटफोर्ड सुधार को कार्यान्वित करने के लिए लड़ा, केवल इस आशा पर कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री भारतीय मुसलमानों से की गई अपनी प्रतिज्ञा शीघ्र ही पूरी करेंगे और पंजाब के घाव भर जाएँगे। और सुधार चाहे वे कितने भी अपूर्ण और असंतोषजनक क्यों ना हों, भारत के जीवन में आशा का एक युग प्रारंभ करेंगे। मगर यह आशा पूरी नहीं हो सकी। खिलाफत की प्रतिज्ञा के पूरा होने की कोई आशा नहीं थी। पंजाब के अपराधों पर लीपापोती की गई और अधिकांश अपराधियों को दंड नहीं दिया गया था। यहाँ तक कि वे नौकरियों पर पूर्ववर्त पूर्वतः बने रहे और कुछ भारतीय कोष से पेंशन लेते रहे और इस आ, कुछ आ, और कुछ को मतलब पारितोषिक भी दिया गया था।
महात्मा गांधी कहते हैं कि मैंने यह अनुभव किया कि सुधारों ने हृदय परिवर्तन का कोई भी आभास नहीं दिया, परंतु वे भारत के आर्थिक शोषण तथा दासता को स्थायी रखने के साधन और उपाय बने। तो पहली बार गांधी जी को जलियांवाला कांड, रोलेट एक्ट और पंजाब, जलियांवाला बाग और रोलेट एक्ट के बाद पंजाब में जो कत्लेआम हुआ था, जिस प्रकार की सज़ा लोगों को दी गई थी, जिस प्रकार पेट के बल उनको घसीटा गया था, किस प्रकार से उनको बेइज्जत किया गया था, उसका जो भावना है, उनके प्रति जो भावना है, पहली बात, पहली बार महात्मा गांधी के दिल को या महात्मा गांधी की आत्मा को इन चीज़ों ने झकझोर दिया कि किस प्रकार से अंग्रेज़ अपने वादे से मुकर जाते हैं। इसके बाद 1920 में कलकत्ता अधिवेशन होता है और कलकत्ता अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का जो थोड़ा बहुत पारित हुआ था, कलकत्ता अधिवेशन 1920 में जो अधीन एक तरह से असहयोग आंदोलन की का प्रस्ताव प्रारंभ हुआ था कि पूरी तरह से वो प्रस्ताव पारित नहीं हो सका था, क्योंकि Deshbandhu C R Das, B C Pal, Pandit Madan Mohan, Pandit Malviya और श्रीमती एनी बेसेंट और मिस्टर जिन्ना जिन्ना, इन्होंने आंदोलन का विरोध किया था। परंतु नागपुर अधिवेशन में जो दिसंबर 1920 में हुआ था, भारी बहुमत से ये प्रस्ताव पुनः स्वीकृत हो गया था। कौन सा प्रस्ताव? असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पूरी तरह से स्वीकृत किसमें हुआ था? नागपुर अधिवेशन में। इस अधिवेशन में कांग्रेस के संविधान में दो महत्वपूर्ण परिवर्तन किए गए थे। इसी अधिवेशन में एक तो क्या था कि इसी अधिवेशन में कांग्रेस का लक्ष्य पूर्ण स्वराज्य घोषित किया गया था, जिसका अर्थ गांधी जी के शब्दों में क्या था पूर्ण स्वराज्य का? जहाँ तक संभव हो ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत, अन्यथा यदि आवश्यक हो तो बाहर। पूर्ण स्वराज्य, ये दो चीज़ें हैं इसमें कि जहाँ तक संभव हो तो ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत, अन्यथा यदि आवश्यक हो तो बाहर। थोड़े में स्वराज्य का अर्थ था स्वशासन तथा ब्रिटिश सरकार से संबंध विच्छेद। एक तो अर्थ था इसका ये स्वशासन का। दूसरा था कि अभी तक कांग्रेस का जो वैधानिक मार्ग में विश्वास करती थी, इस अधिवेशन में अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए सभी शांतिपूर्ण और उचित साधन अपनाने का निश्चय कर लेती है। डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया ने के शब्दों में उन्होंने कहा कि नागपुर कांग्रेस के से वास्तव में भारतीय इतिहास में एक नवयुग का प्रारंभ होता है और देश को नया कार्यक्रम तथा आंदोलन का ढंग मिल जाता है।
तो हंटर कमेटी की रिपोर्ट या जलियांवाला बाग, रोलेट एक्ट और किस प्रकार से सरकार की दमनकारी नीतियाँ जब चल, नीतियों के बाद असहयोग आंदोलन का जो प्रस्ताव पारित होता है सर्वप्रथम कलकत्ता अधिवेशन में होता है 1920 में, लेकिन वो पूरी तरह से पारित नहीं हो पाता है। कुछ लोग अभी भी उनके कांग्रेस से सहमत नहीं थे, कांग्रेस के उद्देश्यों से सहमत नहीं होते हैं, लेकिन कांग्रेस सॉरी नागपुर अधिवेशन में पूरी तरह से कांग्रेस अपने उद्देश्यों में, कांग्रेस अपने लक्ष्यों में और कांग्रेस अपने साधनों में परिवर्तन कर लेती है और असहयोग आंदोलन की शुरुआत यहाँ से हो जाती है। ऐसे सितंबर 1920 से कलकत्ता अधिवेशन और दिसंबर 1920 के नागपुर अधिवेशन में कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन का जो प्रस्ताव पारित किया था, उसके अनुसार कांग्रेस असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम निश्चित किए जाते हैं कि अब आने वाले समय में कांग्रेस अपना उद्देश्य, अपना कार्यक्रम किस प्रकार।